मैं आप लोगों के बीच एक बहुत ही अच्छा वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आपको किसी भी तरह का दिक्कत हो रही है पॉलिटेक्निक के allotment letter download करने में, तो ये वीडियो को ज़रूर देखें। तो मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ। तो पहले आपको सबसे पहले बीसीईसी के वेबसाइट पे जाना है। बीसीईसी के वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट को खुलने के खुलने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में आएगा download provisional seat allotment order of DCEC। ये सिर्फ पीई के लिए है, पी कैटेगरी के लिए है सिर्फ। तो यहाँ, यहाँ पर देखिएगा आप लोग फर्स्ट में है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा आप लोग। मोबाइल में खोल रहे हैं तो मोबाइल में भी खुल जाएगा, अगर आप सिस्टम पे या लैपटॉप पे खोल रहे हैं तो भी खुलेगा। तो फर्स्ट पे आप जाइए, आप लोग जा सकते हैं, फर्स्ट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद एक और पेज खुलेगा, वहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो सबसे नीचे एक ऑप्शन है download provisional allotment order of DCC। आपको मैं दिखा रहा हूँ ये वाला, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा आप लोग। मैं कर रहा हूँ क्लिक, यहाँ पे खुल गया कैंडिडेट लॉगिन। यहाँ पर आप अपना सेलेक्ट स्ट्रीम में पॉलिटेक्निक का allotment letter download करना चाहते हैं, इसलिए पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग काउंसलिंग पे जाइए। उसके बाद अपना पॉलिटेक्निक का जो रोल नंबर होगा, जो आपके एडमिट कार्ड में मिलेगा या फिर काउंसलिंग किए होंगे, चॉइस फिलिंग किए होंगे, उस समय आपको अपना रोल नंबर वहाँ पे लिखा हुआ होगा, वहाँ से डालिए। यहाँ पे आप अपना रोल नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना पासवर्ड डालिए, पासवर्ड डालिए, फिर सिक्योरिटी कोड, कोड डालिएगा। उसके बाद आप साइन इन कर सक, साइन इन है यहाँ पर, साइन इन यहाँ पे है, यहाँ पे साइन इन है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा आप लोग तो आपका एक और पेज खुल जाएगा जो कि आपका होगा रजिस्ट्रेशन किए होंगे वो वाला पेज खुलेगा। वहाँ पे allotment letter करके एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप अपना allotment letter चेक कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी सीट पे सेलेक्ट किया गया होगा पॉलिटेक्निक के द्वारा, पॉलिटेक्निक कॉलेज में किसी भी तरह का ब्रांच में अगर आपको सेलेक्ट किया गया होगा तो वहाँ से आपका allotment letter download हो जाएगा और आपको शो भी करेगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है।
अन्यथा आपको वहाँ पर दिखाएगा sorry you have no seat allotted. तो मुझे लगता है कि आप लोगों को सारी बातें क्लियर हो गई होगी। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। Thank you.